सृष्टि के कारण प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि जो ठंडाई में वो नशीली पदार्थ मिलाती है, इसके कारण अब अनिरुद्ध को भी नशा होने लगता है और वो झनक से कुछ ऐसे वादा कर देता है जिसको निभा पाना सच में उसके लिए नामुमकिन हो जाती है, जो सच में बेहतरीन भी हो जाती है। खैर बात करें एपिसोड की स्टार्टिंग की तो ये पार्टी सी होती है। यहाँ पे अनिरुद्ध कुछ चॉकलेट्स भी लेकर के आया होता है और जब उसे पता चलता है कि झनक डांस करने वाली है जब पप्पू गाएगी तो वो भी बहुत कुछ होता है। लेकिन यहाँ पे प्लानिंग जो होती है सृष्टि की, तो वो तो बोल देती है बिपाशा कि जाकर के कंटेनर से वो स्पेशल वाला लेकर के आओ जिसमें मैंने नशीली पदार्थ मिला रखी है, और वो ऐसा ही करती है, वो ला करके अनिरुद्ध को दे देती है, वो ला करके झनक को दे देती है। लेकिन उससे पहले झनक को रंग वो भी लगा चुका होता है अनिरुद्ध, और कहीं ना कहीं अब वो सबके सामने ऐसा दिखाता है कि भाई मैं सबको लगा रहा था तो झनक खड़ी थी तो मैं उसको भी लगा दिया। लेकिन जब वो शरबत वो पीती है बस उसको तुरंत ही नशा हो जाता है और अब अनिरुद्ध को बोलने लगती है कि ये तो एक कठपुतली जैसा है और अर्शी की भी बेइज्जती करने लगती है। अब हद तो तब हो जाती है जब बिपाशा लगातार उसको कई सारे शरबत ऑफर कर देती है। अब इन सभी को पीने के बाद में तो वो तो खुद पे से उसका कंट्रोल हट जाता है। वो अपनी बर्बाद होने की जो भी कहानी है ना वो अनिरुद्ध से ही शुरू करती है। उसको लगता है कि जो भी चीज़ें हुई वो जब अनिरुद्ध के कारण हुआ और अनिरुद्ध के कारण ही वो आज अपने घर छोड़ करके यहाँ पे फंसी हुई है। उसका घर तो बर्बाद हो चुका है ना। हालांकि अब यहाँ से जाने के लिए बोल देते हैं और वो वहाँ से चले जाते। डांस भी होती है, बहुत मज़ेदार हो जाती है स्टोरी लाइन जब यहाँ पे पहले भी कुछ लफड़े हुए होते हैं। अब छोटे मोटे तो कहानी होती है जो छोटे से प्लॉट को ही जस्टिफाई करती है। अब यहाँ से झनक जैसे जाती है ना तो अनिरुद्ध सोचता है कि आखिर घर वालों ने कुछ तो गड़बड़ किया है, यानी कि ऐसे सिर्फ एक को नशा होना ये तो हजम नहीं होता। लेकिन यहाँ पे जो छोटन उसको ला करके शरबत देता है उसमें भी नशीली पदार्थ मिली हुई होती है और जब इसको पीता है तो इससे भी नशा होने लगता है और यहाँ से चला जाता है उसको मनाने के लिए। यहाँ से अर्शी भी उसके पीछे जाती है। हालांकि सभी के साथ एपिसोड की एंडिंग कर जाती है, बट पोस्ट क्रेडिट मजेदार हो जाता है। जब ये जाता है तो इसको लगता है कि अर्शी है, लेकिन वो तो झनक होते हैं और उसे गले लगा करके ये वादा करने लगता है कि हम हनीमून पे जाएंगे और हमारा जो सपना है हम उसे पूरा करके रहेंगे। लेकिन जब वहाँ पे अर्शी पहुँच जाती है और इसको देखती है कि ये झनक के साथ में लिपटा हुआ है और अब किस करने वाला है और ये सब वादा कर रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। लेकिन तब तक तो लेट हो चुका होता है। काफ़ी सारी बातें हो चुकी होती है जो काफ़ी बेहतरीन हो जाती हैं। हालांकि कल के एपिसोड में पूरी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया जाएगा तो जो सच में काफ़ी बेहतरीन होगी और मज़ेदार भी। खैर आज तो होली थी तो जिस कारण थोड़ा सा तो तबीयत ख़राब होना ही है। बहुत अच्छे से होली खेल लिए गए हैं। देखते हैं लोग कि कल के एपिसोड प्लॉट्स में क्या चीज़ें होती हैं और मज़ा तो आएगा ही। कोशिश करेंगे लोग सुबह भी इस पर बात करने की।